Hello and welcome to mdhil. मैं जानती हूँ कि इन दिनों हम सभी को हर पार्टी में हेल्दी glowing skin की बहुत ज़रूरत होती है। इसके सीक्रेट्स जानने के लिए मिलते हैं स्किन और hair expert Swati Gupta से। mdhil में आपका स्वागत है।
आपका भी शुक्रिया।
इस पूरे सीजन में हम हेल्दी और glowing skin कैसे पा सकते हैं?
हाँ, ये एक मुश्किल सवाल है। मैं सभी से यही कहती हूँ, जैसे मेरी कुछ ब्राइड्स हैं, कुछ क्लाइंट्स हैं, कि एक लीटर पानी की बोतल हमेशा अपने पास रखिए और एक दिन में तीन या चार लीटर पानी पी सकें। चार या साढ़े चार भी पी सकते हैं अगर हो सके तो। आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि अगर इस आदत को आप अपनाएँगे तो पानी एक हीलर का काम करता है। अ, मेरा ख्याल है कि डाइट भी एक बहुत बहुत अहम हिस्सा है। अ, एक दिन में अ, चार फ्रूट्स ज़रूर खाएँ और अलग-अलग तरह के फ्रूट्स खाएँ। अमरूद जैसे फल भी आपको बहुत फ़ायदा दे सकते हैं। उनमें काफ़ी रफेज होता है, अपने आप में डिटॉक्सिफाई करता है। ऑरेंजेस में ढेर सारा सिट्रिक एसिड होता है और बनानाज में कार्ब्स होते हैं, तो इस तरह हर फल आपको फ़ायदा करता है। ड्राई फ्रूट्स भी आपको बहुत फ़ायदा करता है क्योंकि उसमें ऑयल फैक्टर है, यानी नरिशमेंट का एक नेचुरल तरीका है। मुझे लगता है कि खाना हल्का-फुल्का रखने की कोशिश कीजिए, दाल ज़्यादा खाइए, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो रेड मीट के बजाय फ़िश ज़्यादा खाइए और फ्रूट जूसेस भी आपके लिए बहुत बहुत अच्छे होते हैं। दिन में सनस्क्रीन का इस्तेमाल अ, करना ही चाहिए और शाम को मेकअप से पहले किसी भी तरह का मॉइस्चराइज़र का बेस होना ही चाहिए। लेकिन कभी-कभी कोई फेस पैक का यूज़ किया जा सकता है, जैसे हफ्ते में दो बार। आप खुद थोड़ा एक्सफोलिएशन कर सकते हैं। बाजार में बहुत अच्छे एक्सफोलिएंट्स मिलते हैं, बहुत अच्छे ब्रांड्स के बढ़िया स्क्रब्स मिलते हैं। आप होम टिप्स के बारे में पढ़ सकते हैं, अपनी स्किन को पहचानने की कोशिश कीजिए। ओटमील बहुत अच्छा होता है, ऑरेंज पील पाउडर भी है और कई लोग अ, बेसन के भी अ, पैक बनाकर you know इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा, मैंने तो सुना है कॉफ़ी को पीस कर स्क्रब की तरह यूज करते हैं।
हाँ, हाँ, बिल्कुल। अ, कॉफ़ी, चॉकलेट भी बहुत पॉपुलर इंग्रेडिएंट है। आपको अपने लिए अ, कुछ तो एफर्ट्स करने ही होंगे, ऐसा मुझे लगता है।
क्या स्वेटिंग अच्छा होता है? क्या एक्सरसाइज करना ज़रूरी है?
जी हाँ, बिल्कुल। मुझे यकीन है कि ये भी काम करता है। अपनी एक्सरसाइज रूटीन को फॉलो कीजिए, चाहे वो एरोबिक्स हो या स्विमिंग हो या योगा या प्राणायाम या you know walking, जो भी आप कर सकते हैं, आप कीजिए।
क्या बात है, सुना आपने? एक्सरसाइज, अपनी स्किन के मुताबिक प्रोडक्ट्स यूज करना, अच्छी डाइट और ढेर सारा पानी, इनसे आप इस पूरे हॉलिडे और त्योहारों के सीजन में glowing skin पा सकते हैं। तो ट्राई कीजिएगा। mdhil के साथ बने रहने के लिए thank you, और आपको भी।
Thank you.